नमस्कार दोस्तो मार्च 2018 में टोयटा और सुजूकी में एक एग्रिमेंट साइन हुआ था तो अंडर दिस एग्रिमेंट ये दोनों ही कंपनी अपने प्रोडक्ट्स को शेयर करेंगी तो स्टार्टिंग फेज में दो गाडियां हैं बलीनो और ब्रेजा जिसे टोयटा री बैज करके सेल करेगा और सिमिलरली टोयटा की जो करोला है उसे मारूती सुजूकी री बैज करके अपने शोरूम से सेल करेगी तो दोस्तो यह similar है जैसे कि Renault और Nissan अपने प्रोडक्स को शेर करते हैं दोस्तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेर करूँगा कि Toyota क्या changes करने वाला है बिलीनो का अड़ी में और इसकी launch date क्या होगी और इसकी pricing क्या होगी सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल पर और पाईए mobile technology और automatic दुनिया की latest news, reviews and comparisons दोस्तो फ्रेश रेंडर्स की अगर माने तो बिलीनो कुछ ऐसी दिखेगी फ्रंट पे कुछ changes किये गए है, Toyota की badging लगाई गई है और जो air damp उसे change किया गया है बैक पे जो है वो tail light को थोड़ा सा modify किया गया है और दिखने में ये गाड़ी काफी अच्छी लग रही है दोस्तो ये गाड़ी वुसी दो engine options के साथ आएगी जो की है 1.2 liter petrol engine और 1.3 liter DDI जो multi jet Fiat का engine है उसके साथ दोस्तो जो बलीनो का RS variant है उसके बारे में अभी कुछ confirm नहीं हुआ है क्या वो भी company उसे share करेगी या नहीं ये अभी कुछ भी clear नहीं है दोस्तो अगर launch date की बात करें तो 2019 की starting में ये दोनों products अपने अपनी companies ने sale करना शुरू कर देगी तो which is a good thing और अमीद करते हैं कि ये products customers के लिए काफी अच्छा experience लेके आएंगे Thank you guys for watching the video, वीडियो अच्छा लगा तो like बटन दबाईए और subscribe करिए हमारे YouTube चैनल पे और साथ ही दबाईए bell बटन ताकि latest news और reviews सबसे पहले आपको मिल सकें Thank you guys for watching the video, धन्यवाद